अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर अदील है और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो अभी तक जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल होता रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है, पीआईए के जो फ़ेक लाइसेंस इशू है और उसके जो प्रॉस्पेक्ट सामने आ रहे हैं उन पे हम बात करेंगे और उसका थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। आ, आपको पता ही है कि खान साहब ने लास्ट वीक जो कि एक फ़ेक लाइसेंस पे जो कि एक इशू क्रिएट हुआ था और जो ये इशू जो कि पीआईए का प्लेन क्रैश हुआ था कराची में जिसमें 97 लोगों की डेथ हुई थी, उसके बाद ये लाइसेंस के चेक एंड बैलेंस का सिलसिला शुरू हुआ था और उसका नतीजा ये निकला कि बहुत से लोगों पे जो पायलट्स हैं उन पे शकूक व शुबहात नज़र आए कि उनके लाइसेंस फ़ेक हो सकते हैं, जिसकी वजह से पी ए ने पी आई ए ने काफ़ी पायलट्स को ग्राउंड कर दिया। और नतीजा ये निकलिया निकला कि कल आपको जैसे पता ही है यूरोप ने पीआईए की फ़्लाइट्स बैन कर दी, उसके अलावा यूएनओ ने स्पेशल एडवाइज़री जारी कर दी पीआईए के लिए और एक ग्लोबल कंसर्न पैदा हो गया कि पीआईए में Pakistan इंटरनेशनल एयरलाइंस में कैसे लोग फ़ेक लाइसेंस को आ, कैसे हासिल कर लेते हैं और कैसे जहाज़ उड़ा लेते हैं और इतने लोगों की ज़िंदगियाँ दांव पे लगा लेते हैं। अच्छा, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो स्टैट्स हैं कि कितने पायलट्स हैं टोटल और कितने लोगों को ग्राउंड पायलट पायलट्स को ग्राउंड किया गया है। टोटल 860 पायलट्स हैं जिनमें से 262 को ग्राउंड किया गया है, जिनमें सबसे ज़्यादा पीआईए के पायलट्स हैं, 141 पीआईए के हैं, 9 एयर ब्लू के हैं, सीरीना एयरलाइंस के 10 हैं और 17 शाहीन एयरलाइंस के, और बाकी जो पायलट्स हैं वो एयरलाइन ट्रांसपोर्ट सर्विस जो होती है आपस में उनके पायलट्स हैं जिनको ग्राउंड किया गया। अच्छा, अब जो इशू है वो ये है कि जब रिपोर्ट इस तरह की रिपोर्ट जो कि एक बहुत ही एक जिस पे एक आपकी नेशनल एक रेपुटेशन उस पे रिलाई करती है और आप उसको जब पब्लिक करते हैं और इंटरनेशनली क्या इमेज जाता है वो बड़ा मैटर करती है चीज़ें। लेकिन देखें, मेरा ये मानना है कि ज़िंदगियों से ज़्यादा बेहतर ये है कि आप उस रिपोर्ट को पब्लिक कर दें और रेपुटेशन पे देखें, for the time being reputation दोबारा भी बहाल हो सकती है लेकिन ज़िंदगी वापस नहीं आ सकती। देखें, जो पायलट्स उड़ा रहे हैं जहाज़ को उनको प्रॉपर एक प्रोसेस से गुजरना बहुत ज़रूरी है और उनका प्रॉपर टेस्ट करना और हर तरह का चेक एंड बैलेंस और ये बहुत ज़रूरी है। आ, कल कैबिनेट में इस पे बहस हुई और अपोजिशन की तरफ से बहुत लान तान की गई और गुलाम सरवर साहब जो एविएशन के मिनिस्टर हैं, वफाकी मिनिस्टर जो हैं, उन्होंने ये बात की थी कि उन्होंने जो रिपोर्ट पब्लिक की वो वज़ीर आज़म साहब की मर्ज़ी से की थी और उस पर हम अभी इंक्वायरी कर रहे हैं। लेकिन आ, सुनने में यह आया है कि जो रिपोर्ट पब्लिक हुई है वो बेसिकली इंक्वायरी के बाद भी हुई है। एक इंक्वायरी पीआईए की तरफ से हुई है और एक इंक्वायरी सिविल एविएशन की तरफ से हुई है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि दोनों की इंक्वायरीज़ में काफ़ी फ़र्क है, उनके नंबर मैच नहीं कर रहे, कितने लोगों को फ़ेक लाइसेंस इशू किया है, उनका लाइसेंस नंबर क्या है, ये काफ़ी चीज़ें हैं जो कि मैच नहीं कर रही हैं, जिसकी वजह से इतने ज़्यादा 262 पायलट्स को ग्राउंड करना पड़ा। लेकिन बात यह है कि आपने अगर प्रॉपर रिलायबल इंक्वायरी नहीं हुई है तो देखें, पहली बात तो ये है कि इतने ज़्यादा पायलट्स हैं और उनका एक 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 डिज़ास्टर पैदा हो जाएगा ना। मसलन 262 मिसाल के तौर पर पायलट्स हैं, उन्होंने ज़ाहिर है उनको आपने ग्राउंड कर दिया, उनका रोज़गार बंद हो गया। उसके अलावा पीआईए में एक बहरान पैदा हो जाएगा इतने पायलट्स को ग्राउंड करने का। तो ये एक सोचने की बात है कि आपने प्रॉपर इंक्वायरी देखें और प्रॉपर इंक्वायरी भी कर ली, फिर आपके कुछ लेवल होते हैं, सर्टेन लेवल आप बना सकते हैं कि आया किन किन लोगों को आपने बैन करना है। देखें, सबसे पहले तो जिन 28, 29 और 28 और 29 लोगों के ख़िलाफ़ जो कि बात हुई थी कि जिनके लाइसेंस पे था कि जिनके फ़ेक लाइसेंस है, तो आप फौरी तौर पर उनको ग्राउंड कर देते, उनको बैन कर देते और इंक्वायरी उसके ख़िलाफ़ लॉन्च कर सकते थे। लेकिन अब सिलसिला ये है कि एक तो ऑब्वियस सी बात है, ग्लोबल कंसर्न जो पैदा हुआ है, रेपुटेशन आपकी थोड़ी सी डैमेज हुई है, थोड़ी सी नहीं बल्कि काफ़ी डैमेज हुई है कि आपने यूरोप जैसे एक कॉन्टिनेंट ने आपको बिल्कुल बैन कर दिया। तो इस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं। अच्छा, अब दूसरी एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है सोचने वाली वो ये है कि इतने ये जो जो भी आपने 262 पायलट्स को ग्राउंड किया है, वो कितने हज़ार घंटे फ़्लाई कर चुके होते हैं और अब आके उनको, और उन्होंने पता नहीं कितना, यानी कि उनका एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा था, तो उन्होंने कैसे कैसे लाइसेंस इशू हो गए। देखें तो जो रिपोर्ट्स हैं उनमें ये बात सामने आ रही है कि पीआईए में हर छः माह बाद टेस्ट होता है, आ, आपका हवाबाजी का टेस्ट होता है और वो आपको क्लियर करना लाज़मी होता है। उसमें कुछ थ्योरेटिकल भी होता है ज़ाहिर है। तो उसमें जैसे हमारा Pakistan का एक निज़ाम है कि कोई भी जाके चलो जी टेस्ट दे दिया या किसी ने स्किप कर दिया और यानी कि जो पायलट है उसकी जगह किसी और पायलट ने एग्ज़ाम दे दिया, तो इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं। और चूँकि हर छः माह बाद होता है तो मे बी ये बात भी होती हो कि पायलट्स ओवर कॉन्फिडेंट होते हो कि हमें तो पता ही है, हमें तो आता ही है, चलें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये कौन सा किसी ने चेक करना है। तो इस तरह की चीज़ें भी आ, सामने आई हैं और जिसकी वजह से ये रिपोर्ट को जारी करना पड़ा। तो अब इस, अब बात जो मैं मेरे लिए ये एक काबिल गौर बात ये कि एक तो रिपोर्ट आपने इशू कर दी है और नेशनल जो आपकी एक रेपुटेशन है उसको भी, वो भी काफ़ी डैमेज हुई है। तो क्या हम ऐसा नहीं कर सकते थे कि एक प्रॉपर इंक्वायरी कर लेते पहले और उसके बाद रिपोर्ट इशू करते? और अगर प्रॉपर इंक्वायरी हो गई है तो क्या कौन कौन से पायलट्स हैं जो कि शुरू में जिनको यानी कि बिल्कुल बैन करना चाहिए और किन की, किन के ख़िलाफ़ इंक्वायरी चलानी चाहिए? क्योंकि अभी आपने 262 को ग्राउंड किया है, उनके लाइसेंस सस्पेंड नहीं किए। तो जब ग्राउंड करने का मकसद ये है कि अभी उनके ख़िलाफ़ आपने कार्रवाई हो रही है, तो अगर कार्रवाई हो रही है तो क्या उस लेवल पे, उस मौके पे रिपोर्ट को आपने पब्लिक करना लाजमी था? तो ये तो चंद एक सवालात हैं जो कि सोचने वाली बातें हैं। तो लेकिन खैर रिपोर्ट ज़िंदगी से बढ़ के कुछ नहीं है, इंसानी जान की सबसे ज़्यादा कीमत है। तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों में पीआईए में ऐसे पायलट्स भर्ती होंगे जो कि प्रॉपर एक प्रोसेस से गुज़रे होंगे और अपने काम में माहिर होंगे, ताकि लोगों की ज़िंदगियों पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो सके और पीआईए जो कि इदारा पहले ही काफ़ी ख़सारे में है उसकी रेपुटेशन भी बहाल हो सके और उसके वो एक प्रॉफिटेबल एक इंस्टीट्यूशन बन सके। तो हमारी तो सिर्फ यही दुआ है कि पीआईए तरक्की करे, मुल्क तरक्की करे और Pakistan के हालात बदलें। अब तक के लिए इतना ही। This is Doctor Adeel signing out. अल्लाह हाफिज़।